अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो आप लोगों को पता ही है, जितनी भी ये चंगर बिरादरी है, जितने भी लोग हैं इस चंगर फैमिली में, सब के सब किस तरह से वीडियो बना रहे हैं। ये खास करके अगर dd दल्ले को बोलेंगे, पिटारा तो भाई इनकी गुरु है ना, उसका तो बोल ही नहीं सकते। उसका तो कंटेंट इतना भारी इतना भारी रहता है कि मिलियन में व्यूज़ आते हैं। खैर इसकी बात करते हैं कि ये स्पेशल वीडियो बनाने के लिए, व्लॉग बनाने के लिए हम बाहर जा रहे हैं। भाई व्लॉग बनाने के लिए बाहर कौन जाता है? हाँ, डेली की जो रूटीन होती है वो बताई जाती है ना कि प्रिपेयर करके, प्लान करके इस तरह से रूटीन बना के फिर दिखाई जाती है। बेवकूफ़ियों वाला व्लॉग बना रहे हैं। हाँ ये अलग बात है कि इनके व्लॉग नहीं चल रहे हैं, तभी रोज़ कोई ना कोई कंट्रोवर्सी वाला थंबनेल टाइटल लगा के, जो शुरू से ही इसका एक कंटेंट चला आ रहा है कि जानबूझ के ऐसे ऐसे टाइटल थंबनेल लगाता है कि लोग जाए इसको देखने के लिए, वरना तो इसके वीडियो पे कुत्ता भी टांग उठाने के लिए नहीं जाता है। और इसको इसकी ये औकात है ना अच्छे से पता है। खैर लास्ट में बैठ के है ना पूरे दिन का पहले ये बकवास अपना ब्लॉग दिखाएगा, रात लास्ट में जब ये बकवास करने बैठेगा ना फिर से रिपीट करेगा, आज हमने ये किए, हम यहाँ पे गए, हमने वहाँ पे गए, ये किए वो किए। अरे बड़ा एहसान किया तूने, रोज़ रोज़ तुम लोग ये सब पकाऊ चीज़ें दिखा दिखा के ऑडियंस को पका रहे हैं। तुझे क्या लगता है लोग तेरा ब्लॉग देखते हैं? जाके है ना तू चेक कर, खाली लास्ट का ना एक दो मिनट का देखते हैं, बाकी सब स्किप करते हैं, क्योंकि तुम लोगों का व्लॉग है ना थर्ड क्लास व्लॉग है। बाकी जो इसकी बीवी है, इंसाफ बीवी फातिमा, उसने एक वीडियो बनाई जिसके अंदर वो बोल रही है कि एक औरत है मुझे बार बार परेशान कर रही है, मुझे कॉल करती है, मुझे मैसेज करती है, बार बार करती है, मैं इसको ब्लॉक करती हूँ वो और एक आईडी बना के आती है, मैं इसको वहाँ से ब्लॉक करती हूँ वो और एक आईडी बना के आती है। और वो बोलती है कि तुम्हारे पति ने मुझे वादा किया था कि मेरे से शादी करेगा, तो उसको बोलो मेरे से शादी करे, मेरे से शादी करे। तो सबसे पहली बात तो फातिमा तुमको प्रूफ लगाने चाहिए कि कौन औरत बोल रही है, ठीक है। आके ऐसी बातें करना, अपने दिल की भड़ास निकालना है ना, तो जैसे तुम लोग बोलते हैं ना कमेंट आ रहा कमेंट आ रहा बोल के अपने दिल की भड़ास निकालते हो, उसी तरह से तुमने बोला कि लोग मेरे पीछे पड़े हुई है कोई औरत और बोल रही है कि अपने हस्बैंड से मेरी शादी करवाओ, तो ये बोल के तूने अपने दिल की भड़ास निकाली है, ऐसा मुझे लगता है। वरना तुझे स्क्रीनशॉट लगाना चाहिए, प्रूफ लगाना चाहिए कि कौन औरत है जो बोल रही है कि तेरे हस्बैंड से मेरी शादी करा। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात, जब हम बताते थे इसकी सच्चाई कि इसके कितने सारे अफेयर है, ये औरतों के साथ में फ्लर्ट करता है, उनको ब्लैकमेल करता है और उनको किस किस तरह से गंदी गंदे नामों से पुकारता है, पता नहीं कैसी कैसी गंदी गंदी बातें करता है उनके ऊपर, पर्सनल में भी क्या और वीडियो भी बना के, तब तो तुझे बड़ा अच्छा लगता था तेरा हस्बैंड। तू बोलती थी कि आ, मेरा हस्बैंड बहुत अच्छा है, वो ऐसा नहीं है, आप लोगों को क्या प्रॉब्लम है, हम लोग रह रहे हैं साथ में, तो तू तो बड़ा साइड लेती थी। अब आके वही सारी बातें तू अपने मुंह से बता रही है कि लोग कमेंट कर रहे हैं कि अपने हस्बैंड को बोल मुझसे शादी कर ले। मतलब कि देख लो कि लोग कितने बड़े झूठे और मक्कार है, ये वक्त साबित कर रहा है, ठीक है। जब पिटारा ने अपने एब्रो मुंडवाई थी, ड्रामा की थी एब्रो का, वो टाइम पे हमने उसको पकड़ लिए थे कि उसने एब्रो नहीं मुंडवाई है, उसने मेकअप की है। वो टाइम पे यही आके फातिमा है ना जो, ये आके बोल रही थी कि मैं चैलेंज करती हूँ, अगर ऐसा मेकअप आप लोग करके दिखा दो ना तो मेरा पूरा ख़ानदान अपना चैनल बंद कर देगा। और जब हमने मेकअप का पिक्चर ला के दिखा दी इसको, तो इसने जवाब देना तक के ज़रूरी नहीं समझी। जब लोगों ने आ, हमने जब इसकी प्रूफ निकाले थे कि ये औरतों के साथ में फ्लर्ट करता है, उनके साथ में इसका रिलेशन है, गंदी गंदी बातें करता है, तब इसने आके बोली थी मेरा हस्बैंड मेरा देवता है, तुम लोगों को क्या करना है, अगर वो ऐसा कर रहा है ना तो करने दो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोगों को क्या प्रॉब्लम है, क्या आप लोगों को भी करना है तो आप लोग राब्ता करो मुझसे, तो मैं आप लोगों की भी करवा दूंगी। ये सारी बातें इसने की थी। तो अब तुझसे राब्ता कर रहे हैं ना, करवा दे इंसाफ बीबी, अब क्यों नहीं करवाती, क्यों मिर्ची लग रही है तुझे, आके दो तू टोंट मार रही है कि वो कितना अच्छा है, आप लोग देख रहे हो कैसे हुकूक पूरे करता है, आप लोग देख रहे हो, तो जाओ कर लो, उसकी फैमिली से जाके बात करो, उससे शादी कर लो। क्यों भाई, इसको बोलते हैं मकाफ़ात अमल, इसको बोलते हैं कर्मा, ठीक है। जब मेरे पास में ये बातें आई थी कि इसकी जो एक वीडियो आई थी ना जिसमें ये टूटी मुंडी लेके व्हीलचेयर पे बैठी हुई है और ये उसको घसीट के लेके जा रहा है हॉस्पिटल में, वो टाइम पे इसका अबॉर्ट हुआ था फातिमा का, और ये सच्चाई मेरे पास में आई थी, ये बात मेरे पास आई थी। तो मैंने उसके ऊपर रिएक्शन दी थी कि ये खबर आई है कि इसने ना अबॉर्ट करवाया है, ना कि ये बाथरूम में गिरी है। तो ये बोल रही है हाँ मुझे पता है आपकी दो शादी हुई है, ये हुआ है वो हुआ है, आपका हस्बैंड आपको मारता है, आपका हस्बैंड आपके ऊपर जुल्म करता है, हमारे पास में उड़ती उड़ती खबर आई है। याद है इंसाफ बीबी वो सारे वीडियो? तो मेरी तो कोई प्रूफ नहीं आया, बाकी जो जो बातें मैंने की थी ना उन सब चीज़ों के प्रूफ क्या, बल्कि तुम लोग खुद ही साबित कर रहे हो कि मैंने जितनी भी बातें बताई थी ना वो सारी सच्ची थी। और तूने जो उस दिन वीडियो बनाई थी, तूने बोली ना मेरा मिसकैरेज हुआ है, तो वो मिसकैरेज नहीं अबॉर्शन था, ठीक है, जो तुम लोगों ने खुद ने करवाए थे। और तूने ये बात भी आके कबूल कर ली। तो देख ले, जो उड़ती उड़ती खबर मेरे पास आई थी ना वो सच्ची थी, और तेरे पास आई थी ना वो आज तक के साबित नहीं हुई, ठीक है। तो इसको बोलते हैं मकाफ़ात अमल। जितना तू इसका साथ दी है ना वो हिसाब से तुझे अल्लाह है ना सूद समेत वापस दे रहा है। इसी को बोलते हैं सब्र, इसी को बोलते हैं कर्मा, इसी को बोलते हैं मकाफ़ात अमल। और ये जो तेरे साथ में हो रहा है ना तो उसका एक ही डायलॉग है मेरे पास कि बीज बोया बबूल के तो फल कहाँ से पाओगे।
जब तूने इसको इतना सर पे चढ़ाई थी, कोई भी सच्चाई आती थी तो उसके गाल पे हाथ फिरा फिरा के दूसरी औरतों को तू रिएक्शन देती थी, उनको तू जलील करती थी, ठीक है। तो आज देख ले तेरे साथ में क्या हुआ। तो इसी को बोलते हैं कि बीज बोया बबूल के, के फल कहाँ से पाओगे। तो तूने जो की है ना आज तेरे साथ में एकदम सही हो रहा है, ठीक है। मैं तो यही बोलूँगी कि फिफ्टी फिफ्टी दोनों की गलती है, ना तो फातिमा सिंपत्ति लेने के लायक है और ना डीडी शरीफ ज़्यादा है। दोनों के दोनों है ना, बोलते हैं ना कि जोड़ी जोड़ी मिली हुई है। तो भाई फातिमा के पास में एक औरत आ रही है, जैसे कि वो बता रही है, मुझे तो लग रहा है पता नहीं सही बात है कि नहीं बात है, लेकिन हाँ पहले इसके पास में बहुत सी औरतें आती थी इसकी शिकायत लेके कि आपका हस्बैंड हमारे साथ में ये किया वो किया, शादी का वादा किया था, अब मुकर गया, आपकी ही बुराइयां करता था कि ये बहुत बड़ी है, ये बदसूरत है, ये गंदोड़ी है, ऐसी है वैसी है। तो हमने इसके साथ में आ, हमदर्दी रखी है और हमने सोचा कि ये सच में हमसे प्यार करता है। फिर बाद में इसने हमें इतना पैसा लिया, ये किया वो किया, और फिर हमने इसकी टिकट करवाई, हमने इसको ये गिफ्ट भेजा वो भेजा, और फिर इसने हमें ब्लॉक कर दिया है। तो प्लीज़ डीडी को बोलो कि हमें अनब्लॉक करे, हमारे पैसे वापस दे, हमसे शादी करे। ये सारी बातें ना वो औरतें करती थी ना, तो ये उनको बातें सुना के ब्लॉक कर देती थी और डीडी को कुछ नहीं बोलती थी। तो अब ये बोल रही है ना, तो पता नहीं ये सच बोल रही है या झूठ बोल रही है, लेकिन ये सारी बातें पहले भी होती थी और इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, तो अब क्यों पड़ रहा है। अच्छा भाई, तो जो इंसाफ बीबी ने इसके हस्बैंड के लिए बातें की और उसने ये बात को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया कि वो हुकूक पूरे करता है, वो शादी करेगा, वो साथ शादी करेगा, वो हुकूक पूरे करता है। ये बात डीडी दल्ले को बहुत ज़्यादा बुरी लग गई। उसने बोला मुझे समझ रहा है कि तुम क्या कहना चाहती हो, मतलब उसके कहने का मतलब तो सभी समझ गए कि वो कोई हुकूक नहीं पूरे कर रहा है और वो आ, सिर्फ सनिया से ही अब शादी करके खामोश हो जाएगा, अब वो शादी नहीं करेगा, वो ये कहना चाहती थी। तो ये सारी बातें डीडी दल्ले को बुरी लग गई, तो फिर वो बैठ गया रिएक्शन देने के लिए। बड़ा मज़ा आया, वैसे मैं देखी ना ये रिएक्शन, मुझे बड़ा मज़ा आया, क्योंकि जब ये दूसरी औरतों के ऊपर रिएक्शन देता था, गंदी गंदी बातें करता था, तो यही इंसाफ बीबी कैमरा पकड़ पकड़ के बैठती थी, पीछे बैठ के हंसती थी, कैमरे को परफेक्ट जूम करती थी कि ये बोल क्या रहा है, आवाज़ को एकदम क्लियर आने देती थी। आज देख ले तेरे ऊपर भी आया। इसीलिए बोलते हैं ना कि उतना ही करो जितना तुम बर्दाश्त कर सको। दूसरों की औरतों के ऊपर बातें करता था तो तुझे एहसास नहीं था, तू कैमरे पकड़ के बैठती थी, आज देख ले वही तेरे ऊपर भी बैठ के भौंक रहा है। और ये जो छमिया बैठ रही है ना कैमरा पकड़ के, कल इसके ऊपर भी भौंकेगा, ये भी लिख के रखना। और फातिमा को मैंने दस बार वीडियो में बोली थी कि जैसे तू कैमरा पकड़ती है, इसका सपोर्ट करती है ना दूसरी औरत को जलील करने में, एक दिन ये तेरे को जलील करेगा। और देख लो वो बातें आज मेरी सच्ची साबित हो रही है। तो बस यही है, जैसा आप लोगों ने बीज लगाए हो वैसे फल आ रहे हैं और खाओ।
खैर इसको बड़ा बुरा लग गया ये बात कि मैं जो कुछ भी करता हूँ वो किसी को नज़र नहीं आता, तुम लोग कुछ नहीं करते हो वो नज़र आ जाता है, ब्ला ब्ला। अरे भाई तू क्या कर रहा है पहली बात तो, हाँ तू जब सैलरी लेने का टाइम होता है तब तू कराची जाता है, अभी तो तू दस दिन रह के आया, वरना तू तीन चार दिन के अंदर वापस आ जाता है। तू कौन से फ़र्ज़ निभा रहा है? अगर के तुझे पूरा पूरा फ़र्ज़ निभाना होता ना तो तू बराबर एक महीना इसको देता, एक महीना उसको, पंद्रह दिन इधर पंद्रह दिन उधर, जैसे इसको ले लेके भटक रहा है ना वैसे इसको भी लेके भटकता। इसको क्या बोल के बुलाता है तू, डोरेमोन, और उसको क्या बोलता है, मेरे से पंद्रह साल बड़ी आंटी। अरे बेशरम, लोगों को भी नज़र आ रहा है कि तू कितना हुकूक पूरे कर रहा है। तू तो आया था कि मैं दो चार दिन में वापस चली जाऊँ, चले जाऊँगा, फर्नीचर बेचने आया हूँ। क्या हो गया, तुम लोग तो भटक रहे हो, घूम रहे फिर रहे हो, ना तूने फर्नीचर बेचा ना तूने जाने की कोई तैयारी किया। जब ये यहाँ आया था तभी मैंने बोली थी ना ये कोई कराची में रहने की नीयत नहीं है, ये गया था अपनी सैलरी लेने के लिए और वो लेके आ गया। तो ये ड्रामे है ना करना बंद कर दे। तुझे लग रहा है तू बड़ा अपने हुकूक पूरे कर रहा है, लोगों को नज़र नहीं आता। यहाँ पे ना सब अंधे नहीं बैठे, सबको सब दिख रहा है कि तू कितने हुकूक पूरे कर रहा है, ड्रामेबाज कहीं का बेवड़ा। हंसी तो मुझे तब आई जब इसने ये बोला कि मुझे जितना भी गलत साबित करना है कर लो, मेरा अल्लाह मेरे साथ है। हर एक चीज़ की एक लिमिट होती है। बताओ भाई, इसको याद आ गया कि कोई भी चीज़ की लिमिट होती है। दो साल तलक के तू सलमा पे, उसके बच्चों पे, उसके सपोर्टरों पे भौंकता रहा, तब तुझे कोई लिमिट याद नहीं आई, आज तुझे लिमिट याद आ गई। और बोल रहा है कि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह तो तुझे लकड़ी बोलते हैं ना, लाठी पड़ती है अल्लाह की, वो पड़ी है तुझे। देख ले तेरे जितने सपोर्टर है ना सबके सब तेरे को जलील कर रहे हैं। तेरे ये नौबत आ गई है, बोलते हैं ना शहर छोड़ के भाग जाना, वो तेरी नौबत आई है। एक तो तू कराची छोड़ के भाग गया है, दूसरा तूने कमेंट बॉक्स बंद करके रखा है, तीसरा तुझे तेरे ही खानदान वाले मुंह नहीं लगा रहे। तेरे जो सपोर्टर थे ना उनको तो वो तो मुंह लगाना दूर की बात है, तेरे खानदान वाले तक के तेरे को मुंह नहीं लगा रहे। पिटारा ने तेरे मुंह पे लात मार दी, तेरे मुंह पे चपेड़ मार दी उसने, और तू बोल रहा है तेरे अल्लाह तेरे साथ है। हंसी आई थी मेरे को ये डायलॉग सुन के। अच्छा, फातिमा को बोल रहा है कि बस कर दो, ज़्यादा मासूम मत बनो, जितना तुम मुझे गलत साबित करने के चक्कर में हो उतना मैं गलत नहीं हूँ। अच्छा बस कर दो, मुझे सच में इतनी मतलब बोलते हैं ना कि अल्लाह के ऊपर बहुत भरोसा है मुझे। यही सारी चीज़ें ये सलमा और सलमा के सपोर्टरों के लिए करता रहा है, और भी बहुत सी औरतों के लिए इसने किया है जो यहाँ पे नहीं थी वाईटी पे, पीठ पीछे उनको हरेस किया है। तो गलत तो तू कितना है वो सभी को पता है। ये तो तू बोली मत कि तू गलत नहीं है और वो तुझे साबित कर रही है, वो नहीं वक्त साबित कर रहा है कि तू एक घटिया और गलत आदमी है, गिरा हुआ आदमी है, लालची।
दल्ला आदमी है तू। अच्छा बाकी इसने ये जो बोला है ना, इतना भी मासूम नहीं बनना चाहिए, तो मासूम तो तुम लोग पिटारा को कर रहे थे, बता रहे थे, और गलत तुम लोग सलमा को साबित कर रहे थे, गोंचू को साबित कर रहे थे। जैसे कि तूने बोला है कि जितना तू मुझे गलत करने के साबित करने के चक्कर में उतना गलत मैं नहीं हूँ, तो ये सारी बातें वो टाइम पे कहाँ चली गई थी जब तू सलमा को गलत साबित करने के चक्कर में पड़ा था, जब तू गोंचू को गलत साबित कर रहा था। हाँ, दो साल तलक के, दो साल रेगुलर एक दिन का नागा नहीं हुआ, तब तुझे याद नहीं आया? अब तेरे ही साथ में वही सारी चीज़ें हो रही है तो तू बोल रहा है ऐसे नहीं करना चाहिए, अल्लाह तेरे साथ है। इसको बोलते हैं मकाफाते अमल। पता है फातिमा को बोल रहा है कि ज़्यादा सिंपैथी गेन करने की कोशिश मत करो, तुम्हारे दो आंसू गिरते हैं वाईटी पे मुझे गालियाँ पड़ना शुरू हो जाती है, तो ये सब मत करो। क्यों, यही सारा तो तू भी कर रहा था ना। पिटारा क्या कर रही है भाई तीन साल से? हाँ सिंपैथी तो गेन कर रही है, तू तो आज भी बोलता है तू उसके साथ है, है ना, उसके साथ बड़ा जुलूम हुआ है, तेरी बीवी के साथ नहीं हुआ जुलूम। तेरी बीवी सिंपैथी लेंगी तो तुझे अच्छा नहीं लग रहा है, पिटारा को सिंपैथी मिल रही थी, मिल रही है तो तुझे बड़ी मज़ा आती है। उसके सपोर्टर बन के तू जो कुत्ते की तरह दू मिलाता है तब तुझे याद नहीं आता कि बस कर दो, सिंपैथी मत लो, हैं। और रही बात के आंसू गिराने से लोग गालियाँ देना शुरू हो जाते हैं, कौसर को, गोंचू को, सलमा को तुम लोगों ने कितनी गालियाँ पड़वाई। हाँ, यही आंसू जो तेरी बीवी के मगरमच्छ के गिर रहे हैं, यही आंसू पिटारा गिराती थी और तू बैठ जाता था इंसाफ के नाम का झंडा लेके पिटारा के लिए, तब उनको गालियाँ पड़ती थी, तब तुझे एहसास नहीं हुआ। इसीलिए बोलते हैं ना कि किसी के लिए गलत करोगे ना तो सूद समेत झेलते भी है, अल्लाह सूद समेत वापस देता है। जो जो उन लोगों ने झेले है ना, जो जो उन लोगों को गालियाँ पड़ी है पिटारा के ड्रामे की वजह से, जिसमें तू पूरा पूरा साथ दे रहा था, आज वो तू झेल रहा है। ये अल्लाह की मार है तुझे, बेशरम, अभी भी सुधर जा। अच्छा, इसने जो ये बात बोला है ना कि तुम्हारा और मेरा आपसी मामला था, दुनिया के सामने तुम्हें जलील करवा के अगर खुशी मिलती है तो करवा लो, खुश हो जाओ, तो क्या पिटारा का और उसके हस्बैंड का आपसी मामला नहीं था? कौसर और पिटारा का आपसी मामला नहीं था? उसके अंदर तो तू बड़ा कूद कूद के उसके घर पे पहुंच जाता था, साजिद कहाँ गया, साजिद ने ये क्यों नहीं किया, साजिद ने वो क्यों नहीं किया, कौसर ने ये कर दी, कौसर बड़ी चालू है, कौसर अब उसको आने नहीं देंगी। हाँ, जब तू कुत्ता था उनके फड्डे में टांग डालता था तब तुझे याद नहीं आया, तूने तब नहीं बोला कि इनका आपसी मामला है। देख ले वही सारा कुछ हो रहा है ना तेरे साथ, एहसास हो रहा है कैसा लगा होगा कौसर को, गोंचू को। वाह भाई वाह, क्या अल्लाह की शान है ना। जो जो बंदा गलत करता है ना, अल्लाह उसको सेम टू सेम वही करके भुगतने लगाता है। बाकी इसका वही वाला हिसाब है कि तुम करे तो मुजरा, हम करे तो डिस्को, वो वाला हिसाब है भाई। ठीक है, तुम्हारा हमारा खून खून, तुम्हारा खून पानी।
ये इसको बोल रहा है फातिमा को कि ये जो रोज़ दो आंसू लेके सिंपैथी लेने आ जाती है ना, ये गलत है। लेकिन पिटारा आ जाती थी ना, आज भी वही ड्रामे वो कर रही है, कभी कौसर के नाम पे, कभी गोंचू के, तो कभी माँ के, तो कभी आ, सलमा के नाम पे रोज़ दो आंसू मगरमच्छ के लेके आ जाती है ना। वहाँ पे इसको नहीं लगता है कि वो गलत कर रही है। और तीन साल होने को आ गया है कि वो ये हरकतें कर रही है, तब इसको नहीं एहसास हुआ। इसने कभी नहीं बोला कि ये दो आंसू रोज़ लेके आ जाना ये अच्छी बात नहीं है, नहीं, उसको सपोर्ट करता था। बाकी इसने ये भी बोला कि फ़ातिमा तुम जो ड्रामे करती हो जितनी होती नहीं है उससे ज़्यादा तुम आके बताती हो, ठीक है, कभी तुम्हारी तबीयत ख़राब है, कभी ये है वो है, होता नहीं है, लेकिन तुम आके बताती हो सिंपैथी लेने के लिए। तो वो तो भाई पिटारा के ही ब्लॉग से उठा उठा के कंटेंट चला रही है ना, जिसमें तुम लोगों ने पूरा पूरा साथ दिए थे। वो टाइम पे इन लोगों को नहीं याद आया कि पिटारा जो चीज़ होती नहीं है तुम आके क्यों बताती हो। याद है जब वो कौसर सॉरी असगर के साथ में सोने जा रही थी ना होटल में, वो दिन उसने आके वाईटी पे रोई थी, बोली थी कि ये वहाँ चले गए हैं तो मेरी तबीयत ख़राब हो गई है, तो मेरा सर बहुत दुख रहा है। और फिर बाद में पता चला था कि वो रात में तो वो असगर के साथ में गुलछर्रे उड़ाने गई थी। मतलब जो चीज़ होती नहीं है ना वो दिखाती है वो। अब इसको देखो अपनी बीवी के ऊपर ये सारे डायलॉग याद आ रहे हैं, पिटारा के ऊपर नहीं याद आए थे। कितना बड़ा दल्ला है ना ये पिटारा का, ये तो साबित हो गया। लेकिन जो जो पिटारा ने दूसरों को भुगतने लगाई थी ना दल्ले, तू अपनी जान में भुगत रहा है। और अभी तो शुरुआत है, इंशाअल्लाह देखना तेरी क्या हालत होएंगी। बाकी इसने ये भी बोला कि तुम सारा कुछ करती हो, मतलब कि दवाइयाँ का जो ड्रामा हुआ ना कि दवाई लेने के लिए वो अकेली चले गई, कोई पहाड़ टूट पड़ा। दुनिया की औरतें तो भाई उनके साथ में तो पता नहीं बॉडीगार्ड लगे होते हैं, इनकी औरतें अकेले जाएंगी तो इनको सिंपैथी चाहिए। भाई आके मुंबई में देखो मियाँ बीवी साथ में रहते हैं लेकिन एक दूसरे के साथ में हॉस्पिटल तक के नहीं जा सकते। या तो मियाँ जॉब पे रहता है या बीवी जॉब पे रहती है, और जो घर गृहस्थी वालियाँ हैं तो वो मियाँ के आने का इंतज़ार नहीं करती है। वो सोचती है मियाँ आएगा थक के आएगा, फिर उसको परेशान करना, इससे बेहतर है घर का और ये सारा काम हम ही देखें। तो तुम लोग तो ऐसे कर रहे हो, पता नहीं कौन सी हूर परियाँ है कि अकेले दवा खाने चले गई तो बहुत बड़ा कलेश हो गया, बहुत मतलब क़यामत ही आ गई भाई। तो ये बता रहा है कि दवाई के लिए इसने नहीं बोली, बाकी सब चीज़ें ये बोल लेती है, मुझे बोलती है, अब्बा को बोलती है, नैना को बोल लेती है। दवाई के लिए इसने सिंपैथी ली, इसने बोली नहीं और फिर अकेले जाके दिखावा की मुझे जलील करवाने के लिए। और इसने ये भी बोला कि व्हाट्सएप पे भी मेरे से बात कर लेती है और अभी भी करती है। तो भाई देख लो कि सारा कुछ आपस में ठीक है, फिर यहाँ पे आके एक दूसरे के ऊपर वीडियो डाल के व्यूज़ लेना, कितना अच्छा कंटेंट चला रहे ना। वैसे दल्ले ये बात तो तुझे भी बहुत अच्छे से पता है, दवाई वाली कि पिटारा भी इसी तरह से जानबूझ के हॉस्पिटल अकेले अकेले जाती थी ना बच्चों को लेके, ताकि गोंचू का गंदा कर सके, सिंपैथी ले सके। तो तेरी बीवी सेम पिटारा के है ना कंटेंट चला रही है, तो थोड़ा सी ना शर्म कर, डूब के मर जाओ, दोनों मियाँ बीवी मर जाओ, टाइम निकाल के मर जाओ मनूसो।
सच में ये जो कंटेंट चला रहे हैं ना, ये पिटारा के ओल्ड वीडियो उठा उठा के उसमें से ये कंटेंट चला रही है, ये जो कुछ भी कर रही है ना, पिटारा ने यही सारा कुछ कर करके सिंपैथी ली, अपना चैनल ग्रो की, लोगों को फुद्दू बनाई, लोगों का चूतियापा काटी और अब जाके वही चीज़ें इसकी इंसाफ भी, भी कर रही है। तो बस समझदार जो रहेंगे ना वो नहीं आएंगे इसकी बातों में। एक दो जने तो पिटारा के जो सपोर्टर है वो आ भी गए थे इसकी बातों में, लेकिन वक्त रहते आंखें खुल गई और उन लोगों ने इसको ठेंगा दिखाई दिए कि बीबी जा अपना सब्र करके बैठी है ना, तो यहाँ पे आके बकवास ना किया कर, सब्र किए तो सब्र करके बैठी रहे। तो ये सारा कुछ। चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।